हलो एफ्रीवान वेलकम ट्यू ग्लोबल ऑनलाइन दिस इस अंकीता सूध और आज की इस वीडियो लेक्चुर में हम लोग डिसकस करने वाले हैं विस्विंगोल सेट 2023 के पेपर वन का एक इंपोर्टेंट सेक्शन जो की आता है टीचिंग अप्टिट्यूड यूनिट के अंडर इस टॉपिक का नाम है लेर्नर्स करेक्टिस्टिक्स का बेसिक इंट्रोडाक्शन और इस टाइप्स ये वीडियो बहुत ज़ादा इंपोर्टेंट है क्योंकि यहां से इस टॉपिक से हर साल एक से दो क्वेशन जरूर पूछी जाते हैं और इन वीडियो लेक्शर्स में हम एक्जाम ओर्येंटेड वे में कम्प्लीट पेपर वन की प्रेपरिशन आपको करवाते हैं जिससे की गेरेंटेड आपका सेलेक्शन फॉस्ट अटेंट में ही हो सकता है तो टीचिंग आप्टिट्यूड लेक्शर सीरीज में ये हमारा लेक्शर नंबर टू है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है अगर स्टूडेंट्स आप लोगों ने अभी तक प्रिवेस लेक्शर नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्ष चेक कर सकते हूं वहां पे आपको कम्प्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा and previous lectures का link मिल जाएगा जो कि आपको बहुत जादा help करते हैं exam में अच्छा score करने में so main content पे जाने से पहले आप सभी students के साथ एक और important instruction में ये share करना चाहती हूं कि आप सभी को पता होना चाहिए कि West Bengal Set exam में हमारे paper pattern को 2 sections में divide किया जाता है paper 1 and paper 2 paper 1 जो होता है ये हमारा common paper होता है जिसमें की total 50 MCQs पूछे जाते हैं and paper 1 में total 10 units हमारे पास होती है so इस paper के अगर आप अच्छे से तयारी करते हो तो यही आपको exam में अच्छा score करने में मदद करता है so paper 1 का complete course global online की team आपको provide कराती है जो की 100% guaranteed है so इस complete course में आपको मिलते है full syllabus video lectures आपको पता है की paper 1 में total 10 units होती है so 10 की 10 units के video lectures आपको यहाँ पे मिलेंगे जिसमें की smart tricks के साथ हमने आपको हर एक चीज़ बताई है full syllabus notes आपको यहाँ पे मिलेंगे इन full syllabus notes में हर एक चीज़ को graphs, images, diagrams के साथ present किया गया है ताकि students एक बहुत interesting way में concepts को समझ सके साथ कि आपको यहाँ पे full syllabus mock test मिलते है separate हर एक unit का mock test हम आपको देते हैं जो कि आपकी final preparation में final revision में बहुत जादा help करता है and सबसे अच्छी बात इस course की यह है कि इसमें हम आपको 2000 plus MCQs की PDF देते हैं यह questions ऐसे हैं जो कि as it is exam में पूछे जाते हैं exam से पहले आप लोग अगर सिरफ यह 2000 questions को भी पढ़ लेते हो इस complete course के complete होने के बाद final revision के लिए 2000 questions को पढ़ दीजिए as it is questions exam में बहुत बार आते हैं and हमारे previous batch के students ने भी इसी के basis पे अपना West Bengal set exam qualify किया था इसमें आपको previous year questions में मिलते हैं जिससे के आपको एक idea हो जाएगा कि किस तरह के topic किस तरह के questions generally exam में पूछे जाते हैं so इस complete course को join करने के लिए screen पर दिये गई numbers में से किसी भी number पर आव WhatsApp के help से contact कर सकते हो so generally इस complete course की fee है 2500 रुपीज लेकिन अभी हम आप सभी students को flat 20% off दे रहे हैं यानि कि आप लोगों को इसके लिए fees पे करनी होगे सिरफ 2000 रुपीज तो जल्दी से आप इसको join जरूर कर लीजे guaranteed selection के साथ हम ये आपको paper one का complete course देते हैं इसका इक alternative मैं और भी आपको बताती हूँ कि आपको करना क्या है description box चेक कीजिए वहाँ पे आपको हमारे आप global online का link मिल जाएगा play store पर इस तरह से हमारा आप नजर आता है आप directly भी search कर सकते हो आपको download करने के बाद आपको अपने mobile से login करना होगा and then आप directly अपने home screen पर बहुन जाओगे इस तरह का interface आपको home screen पर नजर आएगा then आपको जाना होगा यहाँ पे store section पे store section पे जाते ही students आप यहाँ पे देख सकते हो कि एक इस तरह का interface आपके सामने आएगा जहाँ पे आपको select करना है all categories all categories की जगा यह जो search बार आपके सामने नसरा रहा है आपको यहाँ पे जा करके directly आप लोग WB set भी लिख सकते हो यह लिखते ही आपके सामने वेस्ट बिंग all set का complete paper one का course आजाएगा आप इस पे click करोगे so इसका overview देख सकते हो क्या क्या चीज़े हम इसमें प्रोवाइड कराते हैं क्या इसकी duration रहती है and इस content को access करने के लिए आपको directly content section पे जाना होगा and then यहाँ पे आप easily देख सकते हो कि unit wise complete हमने syllabus cover किया हुआ है for example अगर हम teaching aptitude की बात करें तो 23 video lectures में हमने इसको cover किया है साथ यहाँ पे two files हैं जिसमें teaching aptitude के complete notes है and four mock test यहाँ पे आपको मिलेंगे तो यह guaranteed course है जल्दी से आप लोग इसको join कर लीचे बहुत ही easy है कोई query अगर असर related आपको लगती है तो आप हमें comment करके भी बता सकते हैं students अपने topic पे जिसमें आज हम लोग बात करेंगे learners के characteristics की यानि की एक शिक्षार्थी की क्या क्या विशेशताएं होती है तो एक learner कौन होता है एक learner होता है student ठीक है so अपने आपको आपने एक student की जगा पे रखना है कि एक अच्छा student क्या हो सकता है so learning means a permanent change in the behavior of the learner through experience instructions and study अब एक student के nature में उसके behavior में changes आते हैं अगर उनका experience से वो सीखता है या फिर कोई educator कोई teacher उनको ऐस instructions दे कि उनके mind में वो set हो जाए और उसको implement करने लग जाए उससे भी उनका behavior changes आता है and उनकी study कि वो क्या पढ़ रहे है क्या सीख रहे हैं इससे भी एक learner के characteristics में बहुत से बदलाव आ सकते हैं right so learning क्या होती है कुछ चीज सीखना सीखते हैं अगर हम तो वो क्या होती है तो learning is strongly based on intellectual level cognitive ability intellectual level मतलब कि person A कितना intelligent है कितना fast उसका दिमाग काम करता है दूसरा होता है cognitive ability cognitive का मतलब क्या होता है जो भी चीजे हमारे mind से related होती है हमारे brain से related होती है उसको बोला जाता है cognitive so एक person का intelligence level उसका mind level यानि की cognitive ability उसकी personality and उसका attitude attitude यहाँ पे मतलब है कि वो actual में सीखना चाता है कुछ यह नहीं सीखना चाता ठीक है so उसके सारी की सारी ये points को ध्यान में रखते हुए ही एक learner के बारे में हम कुछ बता सकते है अब जैसे एक person A है मान लीजे कि वो MBA करने लगा है उनका बिलकुल मन नहीं MBA करने का जबरदस्ती घरवालों ने भेज़ दिया दोस्तों के चक्कर में आगे तो यह होगा उनका attitude कि बस जबरदस्ती भेज दिया नहीं करनी थी ठीक है वहीं अगर person A को मान लीजे कि designing में जाना था web designing में तो यहाँ पे उनका attitude कुछ और होगा क्योंकि यह वो अपने interest के साथ कर रहे थे तो कहां पे किसी person का interest है क्या उसका intelligence level है क्या उसका social status है यह सारी की सारी चीजें उसकी learning पे यानि कि वो जो क्या सीख रहे है कितनी जल्दी सीख रहे है उस पे depend करता है तो आप लोगों ने यह भी देखा होगा कि कभी आपका mood खराब है तब आप पड़ोगे तो आपको समझ नहीं आएगा बहुत अच्छे mood में बैटे हो या फिर कोई tension है कि कल exam है एक हफते के बाद exam है तो आप जल्दी से चीजें भी समझते हो और उस तरह से prepare रहते हो तो यह सारी चीजें important होती है examination point of view से एक्जाम में इसी तरह की statements पूछी जाती है as it is आपको बताना होता है कि यह statement correct है या incorrect है एक learner को हम चार चीजों के basis पे recognize कर सकते हैं वो चार चीजें हैं उसकी cognitive characteristics उनकी personality social characteristics और physical characteristics इस chart को आप लोगों ने याद रखना है cognitive characteristics में आता है मैंने आपको बताया उसके mind से related चीजे technology में किसी को interest कितना है reading level कितना है visual latency कितनी है उनकी ठीक है यानि कि किस चीज में interest है क्या वो actual में सीखना चाहता है क्या उनको जबरदस्ती सिखाया जा रहा है ये सारी चीजें एक learner पे effect करती है और learner पे अगर वो चीजें effect करती है तो learner के output यानि कि जिसको हम outcomes बोलते है final results बोलते है उन पे भी इस चीज का असर पड़ता ही पड़ता है ये होती है cognitive ability cognitive characteristics जो की बहुत ही जादा important होती है ठीक है इसको हम लोग या तो learner's characteristics भी बोल सकते है या फिर इसको बोला जाता है four heads of a learner h-e-a-d-s four heads of a learner ठीक है अब यहाँ पे learner आप बोलोगे कि हम कौन से learners की बात कर रहे है generally होता क्या है कि हमारे पास दो तरह के learner होते है एक learner होगा कोई छोटा बच्चा एक learner होगा कोई school level का बच्चा तीसरा learner हो सकता है जो college, masters इस तरह से कुछ पढ़ाई कर रहा है तो यहाँ पे हम आगे जाकरके learners की characteristics को यह जो four characteristics हैं इनको इन तीनों phases के हिसाब से भी divide करते हैं कि अगर इस age group का बच्चा है यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी कि previous year learners characteristics से related क्या question आए थे उसका answer ज़रूर आपको आता होगा अगर आप इसको अच्छे से भी समझ रहे हो next है personality characteristics यानि कि वो कितना active है actual में motivation to learn, meditation करते हैं क्या उनका environment है कैसा उनका lifestyle है यह सारी की सारी चीज़े उनकी personality characteristics को measure करती है अगर कोई एक person है माली जो बहुत active है exercise, gaming यह सब चीज़ों में काफी active रहता है तो उनका mind fresh रहता है हर समय लेकिन वहीं दूसरा तरफ एक student है जो कि हर समय mobile चाहिए सोय रहेंगे तो उनका personality characteristics as compared to दूसरे वाले student से थोड़ा लो रहता है कोई person अगर depression में है कोई family pressure है या फिर कोई भी issue हो सकते है तो उन लोगों का personality characteristics थोड़ा लो रहता है इस वज़ा से वो थोड़ा सा slow चीज़ों को समझते है राइट यह दो characteristics आपको बिल्कुल clear है अब आते हैं तीसरे पे जो की है social characteristics social मतलब कि उसका educational level क्या है career क्या है वो आसपास के लोगों के साथ कैसा उनका रिष्टा है कई होते हैं कि office जा रहे college जा रहे हमेशा थोड़ा mood घराब रहेगा उनका हमेशा वो लड़ते जगड़ते रहेंगे आसपास वालों के साथ तो वो वैसे ही थोड़ा irritated से रहते हैं वो क्या पढ़ पाएंगे कुछ वहीं दूसरी तरफ कुछ है जो अच्छे खुश रहते हैं सब के साथ मिलते हैं सब के साथ अच्छा behavior है उनका तो उनकी social characteristics उनके सीखने की चीज़ों पे में बात की गई है नेक्स आता है physical characteristics इसको आप समझ लीजिए आगे question बताऊंगे उससे बहुत concept आपका clear हो जाएगा physical characteristics में आती है किसी की virtual ability ठीक है age हो सकता है sex हो सकता है fatigue हो सकता है कोई भी किसी को बिमारी है ठीक है अगर कोई बिमारी से परिशान है तो वो कैसे समझ पाएंगे कैसे ध्यान दे पाएंगे तो ये सारी आती है physical characteristics में आप लोगों को concept आपका बिल्कुल clear है अब भी अगर थोड़ा confusion है अगर आप पहली बार पढ़ रहे हो तो शायद हो सकता है confusion लेकिन आगे जैसे मैं questions आपको करवाती जाओंगी आप लोगों को concepts बिल्कुल clear होते जाएंगे ये देखो students ये question है 2016 में पूछा गया था इसमें बोला है the teacher who keeps on asking questions in the class एक teacher है जो class में questions पूछे जाते हैं तो क्या होता है इस student पे क्या फरक पड़ता है should be advised to meet teacher personally sorry यहाँ पे होगा teacher नहीं होगा एक learner होगा अगर एक learner class में question पूछता ही जाता है तो क्या होगा तो उनको teacher को क्या suggest करना चाहिए उस बच्चे को should be advised to meet teacher personally उनको बोला चाहिए कि class में मत पूछो आप लोग teacher को बाद में बाहर मिलो personally मिलो ठीके should be encouraged to participate in classroom discussion उनको encourage करना चाहिए कि आप और भी जादा participate करो class discussion में should be encouraged for self learning उनको बोलना चाहिए कि हम नहीं बताएंगे आप खुद से सीखो should be encouraged for continue questioning यानि कि उनको बोलना चाहिए उनको बोलना चाहिए कि जैसे आप questions पूछ रहे हो आप पूछते रहो इस चीज़ से knowledge बढ़ेगा तो यहाँ पर देखो बताया गया है classroom की condition बताई गयी है और बताया गया है कि अगर ऐसा case आपके पास आता है तो आपको क्या करना चाहिए उस learner के point of view से आपको बताना है तो इसका right answer आपको पता है तो फटा-फट comment कीजिए अभी मैं आपको answer बताती हूँ that is option number 4 that a learner should be encouraged for continue questioning उसको बोलना चाहिए कि questions आप पूछते रहो next है personal characteristics personal characteristics में आता है मैंने आपको बताया maturation, language, social economic status ठीक है यह जो भी चीज़ें हमने यहाँ पर अभी discuss की है यह वही है personality characteristics वही है personal characteristics ठीक है आप इसको simple language में यहाँ पर देख सकते हो next है academic characteristics यानि कि कितना knowledge है, किस class में पढ़ते है educational level क्या है, education का type क्या है यह सारी चीज़ें आती है academics में cognitive मैंने आपको बताया intelligent कितना है चीज़ें कई बच्चे होते हैं एक बार पढ़के याद रख लेते हैं कई बच्चे ऐसे होते हैं कि उनको तीन चार बार पढ़ना होता है फिर वो याद रख पाते हैं तो सबका अपना अपना level होता है इस तरह की जो levels होते हैं इसको cognitive characteristics बहुते हैं एक learner की अब ये चीज़ें यहाँ पर क्यों add की गई हैं क्योंकि आप लोग teacher बनने वाले हो ठीक है आप लोग PhD करने के बाद इसी field में जाने वाले हो तो आपको पता होना चाहिए कि अगर एक student एक चीज़ को एक बारी में नहीं समझता है तो आपको उसको किसे दूसरे student के साथ compare नहीं करना है क्योंकि हर एक student का अपना cognitive level जो होता है वो different होता है इससे related एक और question है वो ये है कि विच अमंग दो फॉलोविंग इस अ cognitive characteristic of learner क्या हो सकती है sensory perception यानि कि समवेदी धारणा belief यानि कि किसी चीज़ को मान लेना कई लोग होते ना कुछ भी बोलो वो मान जाते है academic self concept यानि कि academic आत्म अवधारणा या फिर levels of visual literacy यानि कि दृष्य साक्षरता का स्तर तो इसमें से एक learner की cognitive characteristic क्या है ये भी 2018 में question पूछा गया था किसी एक series में ठीक है इसका right answer है option number four that is level of visual literacy यानि कि उसका कितना उसमें level है उसके mind का level कितना है visually वो visual वो कितना level पे कर सकता है किसी चीज़ को ये बताता है उसकी cognitive characteristic को तो अगर आप लोगों को ये four characteristics जो मैंने बताई इनकी basic किसी बच्चे के दिमाग की बात की गई है कहां पे उसकी personality की बात की गई है कहां पे उसकी knowledge की बात की गई है कहां पे उसकी qualification की बात की गई है ठीक है so इसी basis पे इन चीज़ों को divide किया जाता है अब यहां पे देखो students ये भी है एक previous year question ही है यहाँ पे match the following आपको करना है cognitive, emotional, social, verbal ठीक है बहुत easy question है cognitive का मतलब क्या होता है राइट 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 जल्दी से आप लोग इसको बता सकते हूँ बहुत easy question है ठीक है so cognitive यहाँ पे आप देख लो directly मैंने answer बता दिया cognitive का मतलब होता है mind से related अब किसी के mind का level क्या है वो पता कैसे चलेगा कि वो abstract problems को कैसे solve कर सकता है क्या उनकी ability है इसको solve करने की उसके बाद आता है B का 3 यानि कि emotional में यहाँ पे बोला गया है ability to read other's facial expressions यह तो पता ही है कि किसी के expressions अगर हम समझ रहे हैं यानि कि हम emotionally बहुत strong है third है यहाँ पे social यानि कि ability to relate to another हम कैसे किसी के साथ relate करते हैं कैसे हमारे किसी दूसरे के साथ relationship है यह यहाँ पे बताया जाता है and verbal में होता है ability to articulate the idea यानि कि कोई बात थी उस पे कैसे idea को हम articulate करते हैं that is very very important है right so यह थे students learners के कुछ characteristics जो कि बहुत ज़ादा important है इसी के साथ यहाँ पे कुछ और characteristics है एक अच्छा learner कौन होता है वो curious होता है यानि कि उसमें कुछ भी चीज़ें जानने की कुछ नया पढ़ने की नया सीखने की चाह बहुत ज़ादा होती है interest बहुत ज़ादा होता है carefully understanding कोई चीज ध्यान से अगर आप यह वीडियो अगर आप लोग ध्यान से सुन रहे हो तो आप अच्छे से समझ रहे होंगे कई होते हैं कि हाँ वीडियो चल रही है ध्यान mobile में है गेम में है कहीं पे भी है तो careful अगर आप एक बार भी किसी चीज़ को समझते हो तो आप 100% उस चीज़ को याद रख सकते हो ऐसा है तो आप लोग के गुड लर्नर हो सोशल और परसनल क्वालिटी ग्रोथ एंड डेवलेपमेंट विलिंगनेस तु लर्न यह गुड लर्नर का क्यूरियोस होता है वही पॉइंट आ गया ठीक है, इंटरस्ट और अटिट्टूड अप लर्नर कैसे उनकों इंटरस्ट है, क्या वो सीखना चाहते है easily adjusting to change कई लोगों होते हैं कि नहीं हमें इसी टीचर से पढ़ना है हमें यह environment में नहीं पढ़ना हमें यह नहीं चाहिए, हमें वो नहीं चाहिए इस तरह का student जो होता है इस तरह का learner जो होता है वो एक अच्छा characteristic वाला learner नहीं होता है जो student कहीं पर वी easily adjust हो जाते है change के लिए कि कोई teacher है कोई बात नहीं है आज हम दूसरे teacher से पढ़ लेंगे वो अच्छे learners होते है internal motivation ये self motivation भी बहुत जरूरी है social cultural background के उनकी अपनी life में क्या चल रहा है ये भी उनकी learning को effect करता है और उनकी learning power कि वो कितना जल्दी सीखते हैं कितना जल्दी समझते हैं ठीक है तो यहाँ पे students आप लोगों के साथ मैंने 10 points शेयर किये आप मुझे 10 में से बताईए कि आपके कितने आप इन से रिलेट कर पा रहे है उससे आपको पता चल जाएगा कि आप एक अच्छे learner हो या नहीं हो ठीक है 10 में से मुझे जरूर कॉमेंट आप